हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका Technical Sandeep Guru चैनल में। आज हम इस वीडियो में welder के बहुत ही महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर लेकर आए हैं, जो एक से लेकर पच्चीस है और ये सारे क्वेश्चन के आंसर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है और ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं प्रश्न नंबर पहले से। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर पहला दिया है दोस्तों, स्पॉट वेल्डिंग निम्नलिखित में से किस वेल्डिंग से संबंधित है? तो ऑप्शन ए दिया दोस्तों, ऑप्शन ए दिया प्रतिरोध वेल्डिंग, ऑप्शन बी दिया है गैस वेल्डिंग, ऑप्शन सी दिया आर्क वेल्डिंग, ऑप्शन डी दिया है सॉलिड स्टेट वेल्डिंग यानी ठोस अवस्था वेल्डिंग। ठीक है दोस्तों, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी प्रतिरोध वेल्डिंग। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर दो आपके सामने दिया है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी ठोस अवस्था वेल्डिंग है? Option A electro gas welding, option B projection welding यानी प्रक्षेप welding, option C explosive welding यानी विस्फोटक वेल्डिंग, ऑप्शन डी दिया है थर्मिक वेल्डिंग। यानी दोस्तों प्रश्न नंबर दो का जो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी एक्सप्लोसिव वेल्डिंग यानी विस्फोटक वेल्डिंग। ठीक है दोस्तों, यानी option number C is right answer. प्रश्न नंबर तीन आपके सामने है दोस्तों, ऑक्सीजन सिलेंडर से जुड़ी नली का रंग होता है। ऑप्शन ए दिया है दोस्तों रेड यानी लाल, ऑप्शन बी दिया है ब्लू यानी नीला, ऑप्शन सी दिया है ग्रीन यानी हरा, ऑप्शन डी दिया है दोस्तों येलो यानी पीला। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी ब्लू। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर तीन के बाद आता है प्रश्न नंबर चार, कौन सी लो एसिटिलीन की अधिकता वाले गैस के रूप में जानी जाती है? ऑप्शन ए न्यूट्रल फ्लेम यानी उदासीन, ऑप्शन बी ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम यानी ऑक्सीकारक, ऑप्शन सी रिड्यूसिंग फ्लेम यानी अपचायक, option D both A and B यानी कि ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दो दोनों। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा प्रश्न नंबर चार का जो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी रिड्यूसिंग फ्लेम यानी अपचायक। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर चार के बाद आता है प्रश्न नंबर पाँच, निमज्जित निमज्जित यानी समर्ज्ड आर्क वेल्डिंग में निम्न में से किस इलेक्ट्रोड का प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन दिया है दोस्तों बार इलेक्ट्रोड यानी अनावृत इलेक्ट्रोड, ऑप्शन बी दिया है लाइट कोटेड इलेक्ट्रोड यानी हल्के लेपित इलेक्ट्रोड, ऑप्शन सी दिया है मीडियम कोटेड इलेक्ट्रोड यानी मध्यम लेपित इलेक्ट्रोड, ऑप्शन सी डी, डी दिया है हैवली कोटेड इलेक्ट्रोड यानी भारी लेपित इलेक्ट्रोड। यानी ऑप्शन नंबर दोस्तों प्रश्न नंबर पाँच के जो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी बार इलेक्ट्रोड यानी अनावृत electrode, option number A is right answer हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर छः आपके सामने दिया है, जी ए, जी टी ए डब्ल्यू प्रक्रिया के लिए, जी टी ए डब्ल्यू प्रक्रिया के लिए निम्न में से किस शक्ति स्रोत की आवश्यकता होती है? ऑप्शन ए दिया है कांस्टेंट करंट यानी स्थिर धारा, ऑप्शन बी दिया है कांस्टेंट वोल्टेज यानी स्थिर वोल्टेज, ऑप्शन सी दिया है वेरिएबल करंट यानी परिवर्तित धारा, ऑप्शन डी दिया है बोथ ए एंड बी यानी ऑप्शन ए ऑप्शन बी दोनों। तो दोस्तों इसका उत्तर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कॉन्सेप्ट कांस्टेंट वोल्टेज, स्थिर वोल्टेज। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर छः के बाद आता है प्रश्न नंबर सात, निम्नलिखित में से किस वेल्डिंग प्रक्रिया में अनु अनुपभोग्य इलेक्ट्रोड का उपयोग किया जाता है? Option A sealed shielded metal arc welding, option B दिया है M I G, option C दिया है submerged arc welding, option D दिया है गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा option number D gas tungsten arc welding. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर सात के बाद आता है प्रश्न नंबर आठ, एक ही तल में स्थित और किनारों के मध्यम माध्यम से जुड़े हुए भागों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए दिया है बट जॉइंट, ऑप्शन बी दिया है कॉर्नर जॉइंट, ऑप्शन सी दिया है लैप जॉइंट, ऑप्शन डी दिया है टी जॉइंट। दोस्तों इसका उत्तर जाएगा ऑप्शन ए यानी कि बट जॉइंट। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर आठ के बाद आता है प्रश्न नंबर नौ, निम्न देशों में से किसका उपयोग एक वेल्डिंग में परि परिरक्षण गैस के रूप में किया जाता है? दोस्तों ऑप्शन दिया है कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन बी दिया है हीलियम, ऑप्शन सी दिया है आर्गन, ऑप्शन डी दिया है कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर नौ का जो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर नौ के बाद आता है प्रश्न नंबर दस, निम्न में से कौन सी धातु को जोड़ने की प्रक्रिया नहीं है? Option A welding, option B brazing, option C soldering, option D ano anodising anodising. तो दोस्तों इसका option number D is right answer हो जाएगा, यानी वेल्डिंग धातु को जोड़ने की प्रक्रिया जो है तीन है, वेल्डिंग है, ब्रेजिंग है, सोल्डरिंग है, लेकिन एनोडाइजिंग नहीं है, यानी option number D is right answer हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर दस के बाद आता है प्रश्न नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन सी लौह सामग्री है? Option A aluminium, option B copper, option C nickel, option D cast iron. दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा option number D cast iron. ठीक है दोस्तों, यानी डी इज राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर बारह आपके सामने है, टी आई जी का पूरा नाम क्या है? Option A total infusion gas, fusion gas, option B दिया है tungsten in inert gas, option C दिया है thermal igniting igniting gas, option D दिया है torch inert inert gas. Option B इसका राइट आंसर हो जाएगा टंगस्टन इन इंटर्ट गैस। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा option number B tungsten in inert gas. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर बारह के बाद आता है तेरह, रेलवे ट्रैक के पटरियों की वेल्डिंग किसके द्वारा की जाती है? Option A carbon dioxide welding, option B S A W, option C T I G welding, option D thermic welding. दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा option number D thermic welding. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर तेरह के बाद आता है प्रश्न नंबर चौदह। तेरह का जो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा थर्मिक वेल्डिंग। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर तेरह के बाद आता चौदह। प्रश्न नंबर चौदह दिया है ब्रेजिंग कार्य के लिए स्प्लिटर के रूप में किस मिश्रण किस मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है? Option A copper plus aluminium, option B copper plus nickel, option C copper plus iron, option D copper plus zinc. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर चौदह का जो उत्तर हो जाएगा option number D copper plus zinc, दोनों को मिक्स करके सोल्डरिंग ब्रेजिंग का कार्य किया जाता है। ठीक है दोस्तों, यानी option number D is right answer. प्रश्न नंबर पंद्रह आपके सामने दिया, निम्नलिखित में से किस वेल्डिंग तक, तकनीकी में निर्वाचित वातावरण की अवस्था आवश्यकता होती है? Option A ultrasonic welding, option B laser beam welding, option C plasma arc welding, option D electron beam welding. तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा option number D electron beam welding. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर पंद्रह का उत्तर हो जाएगा option number D electron beam welding. Okay दोस्तों, प्रश्न नंबर पंद्रह के बाद आता है प्रश्न नंबर सोलह, गैस वेल्डिंग में उच्च ताप उत्पन्न करने के लिए ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया का उपयोग किया जाता है, उसे क्या कहा जाता है? Option A arc welding, option B thermic welding, option C tungsten inert in inert gas welding inert gas welding, option D soldering. दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा option number B thermic welding. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर सोलह के बाद आता है प्रश्न नंबर सत्रह, मोनेल किससे मिलकर बना होता है? मोनेल जो होता है वो किससे मिलकर बना होता है? तो option A nickel, option B magnesium, option C carbon, option D silicon. दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए निकल से। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर सत्तर का उत्तर हो जाएगा option number A is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर सत्रह के बाद प्रश्न नंबर अठारह, निम्न में से कौन सा वेल्डिंग दोष अत्या अत्याधिक धारा के कारण उत्पन्न होता है? Option A porosity porosity, option B cracks, option C lock of fusion यानी संलग्न में कमी, ऑप्शन डी ओवर पेनेट्रेशन यानी अति प्रवेश। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा option number D over penetration. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर अठारह के बाद आता है प्रश्न नंबर उन्नीस, ब्रेजिंग के लिए उपयुक्त फ्लक्स को क्या कहा जाता है? Option A gun metal, option B zinc carbide sorry zinc chloride, option C resin rosin, option D borax. दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी बोरेक्स, यानी ब्रोजिंग ब्रेजिंग के लिए उपयुक्त फ्लक्स का क्या कहा जाता है? तो बोरेक्स। ठीक है दोस्तों, option number D is a right answer. उन्नीस के बाद आता है दोस्तों प्रश्न नंबर बीस, हल्के लेपित इलेक्ट्रोड के लिए लेपन गुणक लगभग कितना होता है? ऑप्शन ए एक, option B one point four two one point six, option C one point two five two one point three, option D one point six two one two point two. तो दोस्तों इसका उत्तर जाएगा option B one point four two one point six is a right answer. ठीक है दोस्तों, option number B is a right answer. प्रश्न नंबर बीस के बाद आता है प्रश्न नंबर इक्कीस, गैल्वेनाइज गैल्वेनाइज लोहे की चादर ओके ओके सोल्डरिंग के लिए उपयुक्त फ्लक्स कौन सा है? ऑप्शन दोस्तों ऑप्शन दिया आपके सामने एल्युमिनियम क्लोराइड, ऑप्शन बी दिया आपका बोरिक एसिड, ऑप्शन सी दिया है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ऑप्शन सी के बाद ऑप्शन डी दिया है बोथ ए एंड बी। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी हाइड्रोलिक एसिड। ठीक है दोस्तों, option C is right answer हो जाएगा। इक्कीस के बाद दोस्तों बाईस, प्रश्न नंबर बाईस आपके सामने दिया है, वेल्डिंग जोड़ में सांद्रता कौन से दोष उत्पन्न हो, होती हैं? Option A poor base metal यानी खराब मूल धातु, option B low welding current यानी निम्न वेल्डिंग धारा, option C high welding current उच्च वेल्डिंग धारा, option D wrong size of electrode गलत साइज के इलेक्ट्रोड। तो प्रश्न नंबर बाईस का जो उत्तर हो जाएगा option number A poor base metal. ठीक है दोस्तों, option number A is right answer. प्रश्न नंबर बाईस के बाद प्रश्न नंबर तेईस दिया दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन कौन से विद्युत का सबसे अच्छा चालक है? Option A copper, option B ceramic ceramic, option C stainless steel, option D लकड़ी। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा यानी option number A is right answer, copper हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर तेईस का उत्तर हो जाएगा option number A is right answer. तेईस के बाद आता है दोस्तों प्रश्न नंबर चौबीस, निम्नलिखित में से कौन सा भंजक परीक्षण है? भंजक परीक्षण है। तो दोस्तों ऑप्शन दिया आपके सामने रेडियोग्राफी, ऑप्शन बी दिया है हाई पेनिट्रेशन, ऑप्शन सी दिया है मेगाफ्लक्स, ऑप्शन डी दिया है टेंसाइल टेस्ट यानी तन्यता परीक्षण। तो दोस्तों ऑप्शन हो जाएगा इसका टेंसाइल टेस्ट यानी तन्यता परीक्षण, option number D is right answer हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर चौबीस के बाद आता है प्रश्न नंबर पच्चीस, निम्नलिखित में से कौन सी गैस मिश्रण का प्रयोग काटने के लिए किया जाता है? Option A oxygen hydrogen, option B hydrogen acetylene, option C oxygen acetylene, option D acetylene argon. तो दोस्तों हम सबको मालूम है कि वेल्डिंग करने के लिए दो गैस का प्रयोग किया जाता है, ऑक्सीजन और एसेटिलीन। ठीक है, एसेटिलीन को डी ए बोलते हैं और ऑक्सीजन को ऑक्सीजन ही बोलते हैं। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी यानी ऑक्सीजन और एसेटिलीन। तो ठीक है दोस्तों, आज हम इस वीडियो में एक से लेकर पच्चीस तक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न और उत्तर देखे जो ऑब्जेक्टिव टाइप थे और ये सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और बस आज के लिए इतना ही काफ़ी है। जय हिंद।